हेलो फ्रेंड्स, आइए एप्टीट्यूड सीरीज में हम लोग टाइम एंड वर्क का प्रैक्टिस सेशन स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम लोग नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला एक कंसेप्ट है हमारा कि आप सबको पता है किसी भी काम को पूरा करने के लिए समय कितना लगता है, वो होता है total work, total work by efficiency. कोई भी काम हो उसको अगर आपको पूरा करना है तो समय कितना लगेगा, वो लगेगा total work upon efficiency. This is the basic formula to deal with any problem in, uh, time and work. Okay, अब देखिए एक बेस्ट एग्जांपल लेता हूं मैं इस फॉर्मूले को प्रूव करने के लिए। मान लीजिए आपके पास एक कंपनी है जो, जिसको 50 चेयर्स मैन्युफैक्चर करना है एंड वहाँ के लेबर्स की एफिशिएंसी इतनी है कि they can manufacture 5 chairs per day. वो कंपनी के जो लेबर्स हैं ना वो सिर्फ दिन में 5 चेयर्स बना सकते हैं। तो आपको वर्कआउट करना है कि कितना समय लेगा, अ, लगेगा उन चेयर्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए। तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली करेंगे time equals to total work. यहाँ पर टोटल वर्क कितना है, आपको 50 चेयर्स बनानी है, तो अब 50 को आप किससे डिवाइड करेंगे, उनकी एफिशिएंसी के साथ। एफिशिएंसी है 5, तो 50 बाय 5 किया तो ये बन गया 10 डेज का, दैट इज 10 डेज। मतलब उस पर्टिकुलर कंपनी को 50 चेयर्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए 10 डेज की रिक्वायरमेंट है। ऑलराइट, अब इसमें हम लोग एक टाइप स्टडी करने वाले हैं जिसमें हम लोग देखेंगे कि वर्क किस पे किस पे डिपेंडेंट है। आप सबको पता है कि वर्क जो है ना वो डिपेंड करता है नंबर ऑफ मेंस पे, that depends on number of mens या मेन बोलते हैं, एम ई एन से M E N men. Okay, so work depends on men, work depends on days, ये डेज पे भी डिपेंड करता है। Work also depends on number of hours you do the work. Work तीन फैक्टर्स पे डिपेंडेंट है, मेन, डेज, आवर्स। मतलब उस काम को पूरा करने के लिए नंबर ऑफ मेंस कितने हैं, उस काम को पूरा करने के लिए कितने दिन लग रहे हैं, एंड उसी काम को आप दिन में कितने आवर्स करते हैं। ठीक है, इसमें आप एक और फैक्टर पकड़ सकते हैं, efficiency. You can also consider efficiency, that work is also proportional to efficiency. तो इफिशिएंसी तो हम लोग प्रॉब्लम में ज़्यादातर नहीं देखते, बट मेन, डेज, आवर्स ये देखना कंपलसरी है। तो आप यहाँ देख सकते हो that men will, uh, sorry, work will be proportional to, work will be proportional to men, M for men, D for days, H for hours. आपको सिर्फ इतना याद रखना है, एम डी एच मसाले, work is proportional to M D H, M मतलब मेन, डी मतलब डेज, एच मतलब hours. So work is proportional to M D H मसाले। सो <clears throat> अगर आपको पहला वर्क निकालना है, let us से वर्क नंबर 1, तो यहाँ आएगा M one D one H one.
आपको दूसरा वर्क निकालना है W2, वो आएगा M2 D2 H2। मान लो वर्क सेम है, वर्क सेम है, कोई एक वर्क है कि उसको एक पर्टिकुलर मैन कंप्लीट कर रहा है इतने आवर्स में, इतने डेज में, उसी वर्क को दूसरा मैन कितने डेज में कंप्लीट करेगा, अगर आपको वो निकालना है तो कैसे निकालेंगे? आप सिंपली क्या करेंगे, दोनों के पैरामीटर्स कंपेयर करेंगे, man days hour for a particular work W1 will be equal to man days hours for a particular work W2। आपको बस ये रिलेशन याद रखना है इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। MDH किसी भी वर्क का will be equal to MDH दूसरे वर्क का, ठीक है। It is very simple, just आपको ये अप्रोच याद रखनी है that work is proportional to man days hours. तो मैं बोल सकता हूँ M1 D1 H1 will be equal to M2 D2 H2। ये एक आपको फॉर्मूला याद रखना है, पहला वाला। अगर इसमें दोनों वर्क सेम है, अगर W1 equal to W2 है, then it is M1 D1 H1 equals to M2 D2 H2। Similarly अगर वर्क अलग अलग है तो कैसे कंपेयर करेंगे, M1 D1 H1 upon work W1 equal to M2 D2 H2 upon work W2। यहाँ पे वर्क अलग अलग है। Let us से मैंने बोला कि इस पर्टिकुलर आदमी ने हाफ वर्क कंप्लीट किया, तो उसका फुल वर्क कंप्लीट करने के लिए कितने मैन लगेंगे आपको वो निकालना है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस हम लोग ये पर्टिकुलर टाइप में अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो सिर्फ आपको ये दो फॉर्मूले याद रखने हैं, man days hours for a particular work will be equal to man days hours for a another work. Alright, आइए इसके न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं। एक और चीज याद रखना, किसी भी काम को पूरा करने के लिए आपने लेटेस्ट से 10 आदमी लगाए, ठीक है, एक काम को पूरा करने के लिए आपने 10 आदमी लगाए, आपको लग रहे हैं 5 डेज या आपको लग रहे हैं 10 डेज। लेटेस्ट से आपने 10 आदमी लगाए, वो काम खत्म कर रहे हैं 10 डेज में। अगर मैंने नंबर ऑफ मेंस बढ़ा दिए, अगर मैंने यहाँ पे 20 मेंस कर दिए, तो सिंपल सी बात है समय कम लगेगा। ज़्यादा मैन हम एम्प्लॉय करेंगे तो समय कम लगेगा। तो यहाँ पर अगर आपने मेंस को डबल किया तो टाइम लगभग आधा हो जाएगा। They'll take only 5 days, they'll take only 5 days. तो ये एक थिंकिंग एबिलिटी आपको बढ़ानी है कि जब जब नंबर ऑफ मेंस बढ़ते हैं तो काम को पूरा करने के लिए समय कम लगता है। ओके, तो अभी जो मेरा अप्रोच है, जो मेरा टाइप नंबर 1 है, वो बेस्ड है किस पे? वो बेस्ड है एमडीएच मसाले पे, मतलब मैन डे आवर्स के कंसेप्ट पे। आइए स्टार्ट करते हैं। 10 men can complete a piece of work in 12 days. 10 men, see पहला मैन कितना है? 10 है। They can complete a piece of work in 12 days. तो D1 कितना है? 12 days. Okay, in how many days can 5 men, अगर M2 कितना है? 5 है, can complete the same piece of work. आपको दूसरे के डेज निकालने हैं। वर्क सेम है, बस मेंस अलग है। तो देखो अपना पास फॉर्मूला है M one D one H one equal to M two D two H two. यहाँ पर प्रॉब्लम है आवर्स की बात नहीं की है, तो इस टर्म को काट दो। एम वन कितना है, एम वन है टेन, डी वन कितना है ट्वेल्व, एम टू कितना है फाइव। आपको डी टू वर्कआउट करना है, तो आएगा one time two time, this duration will be twenty four days, this will be twenty four days. Simple सा लॉजिक है यहाँ पर, आपने नंबर ऑफ मेंस को कम कर दिया तो समय डबल हो जाएगा, so they require double the time. Initially बारह दिन लग रहे हैं, आपने लोगों को कम कर दिया मतलब समय और ज़्यादा लगने वाला है। तो एक बेसिक सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा है, सिक्सटीन मेन। अब देखो मैं शॉर्टकट में कैसे डिस्कस करता हूँ। Sixteen men can do a piece of work in twenty eight days, they can do a work in twenty eight days. Alright, in how many days thirty two men complete the same work. अभी सेम काम को पूरा करने के लिए मैंने थर्टी टू मेन एम्प्लॉय किए हैं, उनको समय कितना लगेगा, मतलब वो ड्यूरेशन है डी टू, आपको डेज निकालना है। सिंपल है, this is one time, this is two time, this is one time, this is fourteen time. तो आपका ड्यूरेशन कितना आता है, वो आता है फोर्टीन डेज का, that is fourteen days. Simple. Shortcut में इसको सॉल्व करना है, आपको समय बचाना है, क्योंकि समय जितना बचाओगे पेपर कम समय में सॉल्व करना है। Twenty eight men, uh, twenty eight men can complete half of the work. अब ध्यान देना, अभी क्वेश्चन का लेवल थोड़ा भी चेंज हो रहा है। अट्ठाईस लोग मैंने एम्प्लॉय किए हैं, बट वो आधा काम कंप्लीट कर रहे हैं। See twenty eight men they complete half work in twenty days. ये बीस दिन लगा रहे हैं, बट काम कितना हो रहा है, काम हो रहा है फिफ्टी परसेंट, मतलब आधा हुआ, तो ये हाफ लिख देना यहाँ पर। मैं मैंने आपको फॉर्मूला क्या बताया था, men days hours for a particular work W one will be equal to men days hour for another work W two. अभी यहाँ पे इन लोगों ने आधा काम किया तो हाफ ऑफ वर्क लेता हूं मैं, टोटल वर्क है डब्ल्यू, तो उसका आधा किया तो हाफ डब्ल्यू देगा। That will be equal to in how many days आपको डी टू निकालना है। Eighty men, eighty men can complete the entire work, मतलब पूरा का पूरा काम करना है, तो यहाँ पे वर्क रहेगा डब्ल्यू, ये वर्क है हंड्रेड परसेंट, ये है फिफ्टी परसेंट, यहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू कैंसिल, ये टू गया ऊपर, twenty into two forty, forty is one time, this is two time, तो आपका डी टू कितना आता है बेटा, D two will be fourteen days only, D two will be fourteen days. See यहाँ पे कंसेप्ट मैंने ये वाला अप्लाई किया है, आप देख सकते हैं मैंने आपको फॉर्मूला डिस्कस किया था। M one D one H one मतलब M D H upon work W one will be equal to M two D two H two by upon work W two. This is the concept. Alright, चलिए आगे बढ़ेंगे, सेम कंसेप्ट पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं।
18 men can complete one third work. अब बात किया वन थर्ड वर्क की, टोटल वर्क कितना है, मान लो डब्ल्यू है, उसने कंप्लीट किया वन थर्ड वर्क, ठीक है, तो 18 men, 18 men can complete one third work in 20 days. तो 20 डेज में काम हो रहा है पूरा, बट वर्क कितना हो रहा है, one third of the work is completed. Okay, in how many days equal to यहाँ लिखो डी टू निकालना अपने को, 12 men, 12 men can complete half of the work, मतलब पूरे काम का हाफ वर्क करना है। यहाँ पे हाफ ऑफ डब्ल्यू कर दो आप, W W will get cancel. यहाँ पर 3 को ऊपर भेजेंगे तो 18 into three into twenty equal to twelve into two into D two. This is, uh, 1 time, this is 10 time, this is 1 time, this is 4 time. So this will be 18 into 10 divided by 4 equal to D2. This is 2 time, this is 9 time, this is 1 time, this is 5 time. So D2 will be 45 days. यहाँ पे इनको 45 डेज लगने वाले हैं 12 मैन को half of the work complete करने के लिए। चलिए, ये क्वेश्चन था जो मैंने पहले सॉल्व किया था, इसको मैं रब कर देता हूँ। चलिए, क्या लिखा है, if 5 boys, अब ध्यान देना यहाँ पे क्वेश्चन अलग है। If 5 boys can do, second, क्या लिखा है, if 5 boys take 7 hours to pack 35 cartoons. अब ध्यान देना वर्डिंग में थोड़ा सा बदलाव है। क्या लिखा है, 5 बॉयज है, number of mains M one कितने है, 5 है, टेक 7 आवर्स, एच वन दिया हुआ है, 7 घंटे लग रहे हैं इनको, ठीक है, टू पैक 35 कार्टून्स। अब जो मैंने आपको काम दिया ना, वो काम दिया है 35 कार्टून्स को पैक करने का। तो वर्क नंबर 1 कितना है, 35 कार्टून्स की पैकिंग है, 35 कार्टून की पैकिंग है। Then how many boys can pack 45 cartoons, work W two क्या है, 45 कार्टून्स को पैक करना है अपने को इन 3 आवर्स, उसका एच टू दिया हुआ है 3 घंटे का, ठीक है। तो आपको निकालना है कि नंबर ऑफ बॉयज कितने लगने वाले हैं सेकेंड वर्क को परफॉर्म करने के लिए। आपको पता है M one D one H one, M D H मसाले by W one equal to M two D two H two, किसका, वर्क डब्ल्यू टू का। यहाँ पर वर्क अलग है तो आपको दोनों को यूज करना पड़ेगा, डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू को। यहाँ पे ड्यूरेशन की बात नहीं, सॉरी डेज की बात नहीं है, that will get cancel. M one कितना है, 5 boys 7 hours 35 cartoons. M two क्या है, आपको निकालना है, आवर्स कितने लग रहे हैं, 3, वर्क कितना है, 45 कार्टून्स का वर्क है। This is 1 time, this is 15 time, this is 1 time, this is 5 time, 5 5 will get cancel. M two will be 15 men, sorry 15 boys. यहाँ पे आपको 15 बॉयज को एम्प्लॉय करना पड़ेगा सो that 45 cartoons को आप लोग पैक कर सको इन 3 आवर्स। आइए आगे स्टार्ट करते हैं।
सेम क्वेश्चन है, six boys take ten hours, six boys take ten hours to complete thirty cartoons, तो अपॉन थर्टी कर दो क्योंकि वर्क डब्ल्यू वन कितना है थर्टी का, equal to then how many cartoons. अब यहाँ निकाला नंबर ऑफ कार्टून्स पैक करना है ना आपको, तो कार्टून्स मतलब वर्क है मेरा W two. Can eleven boys pack, eleven boys को पैक करना है कितने घंटे में, एट आवर्स में, ठीक है। तो यहाँ पे मैं डब्ल्यू वन को निकाल देता हूँ, आप समझ गए होंगे मैंने डब्ल्यू वन क्यों लिखा यहाँ पर। Now see, six boys can do ten, uh, can pack thirty cartoons in ten hours, eleven boys can pack how many cartoons in eight hours, ठीक है। तो this is zero zero will get cancel, this is one time, this is two time, this is one time, this is four time, then they can pack forty four cartoons. Simple है बहुत, कंसेप्ट पूरा सेम है, याद रखना। M one H one upon W one equal to M two H two by W two, ये मैंने कंसेप्ट इसमें इस्तेमाल किया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। सी अपना प्रैक्टिस Session है, प्रैक्टिस Session में मेरे को स्पीड ज़्यादा रखनी पड़ेगी ताकि आपकी भी स्पीड बढ़े। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अ सिंगल पर्सन, एक पर्सन क्या करता है, फोर मिनट्स लेता है एक पेज को टाइप करने के लिए। A single person take four minutes to type a page. देखो नंबर ऑफ मेंस कितने हैं, वन, टाइम कितना है, आवर्स पकड़ लो, एच वन कितना है, फोर मिनट्स है टू टाइप अ पेज, ये एक वर्क हो गया। So work is to type a page, okay. From twelve noon to one P M one zero eight zero pages are to be typed. अब नया वर्क कितना है, वन जीरो एट जीरो पेजेस आपको टाइप करना है। Then how many person should be employed, आपको एम टू निकालना है। आपको टाइमिंग दिया है बारह से लेकर एक बजे तक का, मतलब आपको आवर्स कितने हैं, वन आवर है, वन आवर मतलब होता है सिक्सटी मिनट्स का, ठीक है। तो आपको पता है आपको फॉर्मूला कौन सा यूज करना है, आपको फॉर्मूला ये यूज करना है, M one H one upon W one equal to M two H two upon W two, ठीक है। सो एम वन कितना है, वन आवर कितना लग रहा है, फोर मिनट्स, वर्क कितना है, वन पेज का, इक्वल टू एम टू आपको यहाँ निकालना है, एच टू कितना है, सिक्सटी मिनट्स है, upon one zero eight zero. This is one time, this is fifteen time. तो आपका एम टू कितना आता है, one zero eight zero upon fifteen, this is three five ज़ा थ्री, थ्री सिक्सटी ज़ा, this is one time, this is seventy two times I think, yes this is seventy two. तो इसका ऑप्शन क्या है, option number D is the correct answer. चलिए आगे बढ़ेंगे।
ये आपका सेम क्वेश्चन है, आप इसको होमवर्क करिए। This you can do as a homework. If you have any doubt, आपके पास एक सिस्टम है, आप मेरे को डायरेक्टली क्वेश्चन व्हाट्सअप कर सकते हैं, आप वहाँ से मेरे को डाउट पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 8 men complete 80% of the total work. 8 men, 8 men complete 80%, यहाँ पे वर्क कितना हुआ, इनिशियली वर्क डब्ल्यू वन कितना है, 80% वर्क हुआ पूरा इन 20 डेज। यहाँ पे लिखो 20 डेज, ठीक है। कितना काम हुआ, 80%, तो इसको डिवाइड करो वर्क नंबर 1 से, डब्ल्यू वन से, equal to in how many days, आपको डी टू निकालना है, 40 मैन, 40 इंटू डी टू करो, can complete the entire piece of work, पूरा काम करने के लिए, मतलब 100% काम करना है, 100% काम करना है, ठीक है। तो आपका डब्ल्यू वन है 80%, डब्ल्यू टू कितना है, वो है 100%, तो क्या आएगा 80 इंटू 20 अपॉन 80% है 80 equal to 40 into D two upon 100। This is 2 four ज़ा 2 फाइव ज़ा, this is 1 time, 2 time, 1 time, this is 8 time. So the answer will be how much? D2 will be coming out to be 40 by 8, 8 fives are 40, this is 5 days. तो ऑप्शन इसका बी आता है, B for Bombay is the correct option. Okay, तो याद रखना यहाँ पर 80% वर्क दिया था, मतलब W1 कितना है, 80 है, W2 कितना है, entire piece of the work, मतलब वर्क कितना हो गया, वो हो गया 100%। Okay, so this is question number 9th which we did. Next, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा है, a contractor undertook a, undertook a work to construct a road, this is road, R O A D, in 100 days. एक कॉन्ट्रैक्टर ने काम लिया जिसमें उसको 100 डेज के अंदर पूरा काम कंप्लीट करना था, उसको एक रोड बनाना था। ही एम्प्लॉयड 110 मेन, उसने इनिशियली क्या किया, 110 आदमियों को हायर किया एंड अपना काम स्टार्ट किया। After 45 days he found that only 1/4 could be built. See, उसने 110 लोगों को एम्प्लॉय किया, हायर किया, 45 डेज के बाद ये मालूम पड़ा कि उसमें से सिर्फ 1/4 काम पूरा हुआ है। 1/4 मतलब होता है 25% work is completed. In order to complete the work in time, how many more men should be employed? अब ये एक रियल लाइफ प्रॉब्लम आ गया आपके सामने कि आपने एक सिचुएशन ले ली, आपने काम ले लिया, अगर आप सिविल इंजीनियर है, आपने बोल दिया कि मैंने एक रोड का कंस्ट्रक्शन का काम लिया हूँ, मुझे वो काम 100 दिन में पूरा करना है। अगर काम 100 दिन में पूरा नहीं हुआ तो आपको नुकसान होगा, आपको लेबर को पेमेंट देनी है, आपको इंटरेस्ट पे करने हैं बैंक को, तो बहुत सारे खर्चे हैं। आपको काम पूरा 100 दिन में ही करना है ताकि आपका प्रॉफिट निकले। आपने क्या किया, आपने 110 लोगों को हायर किया, आपने 45 डेज के बाद एनालाइज किया कि मेरा सिर्फ अब तक के 1/4 काम ही पूरा हुआ है, बट मेरे पास अभी 55 दिन बाकी है। I have, uh, there is a time of 55 days which is left. अब इन 55 डेज में मैं कितने ज़्यादा और लेबर्स को हायर करूं ताकि मेरा काम समय पे पूरा हो जाए। My work must be completed on time. तो आप देखिए यहाँ पर इनिशियली मेन कितने एम वन, वो है 110। उन्होंने, उन लोगों ने क्या किया, इनिशियली 45 डेज तक काम किया। तो 45 डेज में उनको मालूम पड़ा कि पहला वर्क कितना हुआ, उनका 1/4 वर्क कंप्लीट हुआ है। ध्यान देना बेटा, 1/4 मतलब सिर्फ 25% काम हुआ है अब तक के। आपको निकालना है एडिशनल कितने वर्कर्स को मैं ऐड करूं ताकि मेरा काम समय पे पूरा हो। अब देखो, काम है 100 डेज का, 100 में से 45 डेज हो चुके हैं, तो अभी नया ड्यूरेशन कितना है, नया ड्यूरेशन है उसके पास 55 डेज का, ठीक है। अब उसको नंबर ऑफ मेंस एम्प्लॉय करने हैं एक्स्ट्रा, तो 110 तो उसके पास अवेलेबल है, वो एक्स्ट्रा कौन कितने अप्लाई करेगा, लेट अस से वो एक्स अप्लाई करता है, एक्स मेंस को वो हायर करता है, ठीक है। उसको बचा हुआ वर्क डब्ल्यू टू कंप्लीट करना है ना, 100 में से 25% काम हो चुका है, सिर्फ 75% काम बचा है, तो 75% यहाँ पे मेरा वर्क बचा हुआ है, पेंडिंग है। कंसेप्ट वही है जो मैंने आपको बताया अब तक है। एमडीएच मसाले आप याद रखना, एमडीएच आपका आंसर आ जाएगा। C M one D one upon H one की बात नहीं किया तो एच वन को छोड़ दो, अपॉन वर्क है W one equal to M two D two upon work कितना है डब्ल्यू टू। देखो एम वन कितना है एक सौ दस इंटू डी वन कितना है फोर्टी फाइव डेज उन्होंने काम किया, वर्क कितना हुआ twenty five percent equal to M two कितना है एक सौ दस प्लस एक्स है, ड्यूरेशन कितना है फिफ्टी फाइव डेज का है, अपॉन वर्क कितना हुआ सेवेंटी फाइव परसेंट काम करना है हमको। This is one time, this is three time, this is eleven ten जा, this is eleven five जा, टेन इंटू फोर्टी फाइव, यहाँ पे आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, ten into forty five that is four fifty equal to, ये क्या है यहाँ पर, अच्छा मैं ये भी काट सकता हूँ, I can cancel these two also. देखो ये फाइव के टेबल में फोर्टी फाइव का बताया, फाइव वन जा फाइव नाइन जा, तो nine into ten, nine into ten करूंगा equal to one ten plus X करेंगे और ये अपॉन थ्री था तो ये हो जाएगा two seventy equal to one ten plus X. तो एक्स कितना आता है बेटा? X will be two seventy minus one ten which is nothing but one sixty. मतलब आपको 160 लेबरों को और हायर करना पड़ेगा ताकि उस काम को पूरा किया जा सके within hundred days. This was the concept. तो आप देख सकते हो M D H, man days hours, इस कंसेप्ट से मैंने कितने नंबर ऑफ प्रॉब्लम सॉल्व किए और ये रियल लाइफ प्रॉब्लम है, आप अपने प्रैक्टिकल लाइफ में भी इसको यूज कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा है। Four mat weavers can weave four mats in four days. अब देखो, four mat weavers can weave four mats in four days. At the same rate how many mats would be woven by eight mat weavers in eight days. अब मैट को आपको बनाना है, सो फोर मेन वीवर्स मतलब मेन है, they can weave four mats. आपका पहला काम कितना है? They can weave four mats in four days. D one कितना है? फोर डेज है। तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं M one D one by W one equal to M two D two by W two, ठीक है। At the same rate how many mats, how many mats मतलब आपको डब्ल्यू टू निकालना है, would be woven by eight mat weavers. M two कितना है? एट है, और डी टू कितना है? वो भी एट डेज है, ठीक है, ओके। और number of mat weavers initially भी कितने थे? एम वन भी क्या था? फोर था, ठीक है। तो फोर इंटू डी वन कितना है बेटा? डी वन है आपका फोर डेज का, वर्क कितना है? फोर ही वीव करना है। एम टू क्या है आपको निकालना है, नंबर ऑफ डेज कितने? एट है, अपॉन सॉरी यहाँ पे आपको एम टू दिया हुआ है, एम टू कितना है? एट वीवर्स है ना। वर्क कितना है? डब्ल्यू टू निकालना आपको। This four will get cancel, this is one time, this is two time. You can weave sixteen, sixteen mats. आप लोग सिक्सटीन मैट्स बना सकते हो using eight mat weavers in eight days. Okay, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? This is sixteen. Simple concept है। अब ये भी एक रियल लाइफ प्रॉब्लम है आपका। How many men will be required to plough hundred acres? सौ एकड़ आपको जमीन को प्लॉ करना है, मतलब उसकी खेती बाड़ी करनी है कुछ, ठीक है, ऑफ लैंड इन टेन डेज, ठीक है। If ten men require eight days to plough twenty acres of land. अब देखो इनिशियली क्या हो रहा है, दस मैन लग रहे हैं, एम वन है दस, उनको समय कितना लग रहा है, डी वन है आठ डेज, और they can plough 20 acres, तो वर्क कितना हो गया? वर्क हो गया 20 एकड़ की प्लॉइंग, ठीक है। ये इरिगेशन के काम है जिसमें हम लोग प्लॉइंग करते हैं खेती की। सो, आपको निकालना है M two, how many man will be required to plough 100 acres. आपका वर्क कितना है वो है 100 एकर्स की आपको प्लॉइंग करनी है ऑफ लैंड इन 10 डेज। आपका डी टू कितना है वो है 10 डेज, ठीक है। कंसेप्ट सिंपल है, M one D one by work है W one equal to M two D two, work कितना है वो है W two. Therefore M one कितना आपका, M one is ten, D one is eight by twenty acres का काम लिया था उन लोगों ने। एम टू कितना है वो आपको निकालना है, डी टू है ten by work is hundred, तो this two zero will get cancel, this zero will get, get cancel, one time four time, तो M two will be four, sorry forty, हाँ फोर टेन था फोर्टी, जाएगा फोर्टी, तो forty man will be required to plough hundred acres of land. Okay, चलिए आगे बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन कुछ अलग है, ध्यान देना। A certain number of men, अब मैन नहीं पता कितने हैं, a certain number of men, इसलिए एम वन है, एक्स पकड़ लेते हैं उसको। कंप्लीट अ वर्क इन 160 डेज, इनको समय कितना लग रहा है, 160 डेज का समय लग रहा है, ठीक है। If there are 18 man more, अगर ज्यादा मैन होते, कितने ज्यादा होते, एक्स प्लस 18 होते, the work would be finished in 20 days less. अगर मैंने नंबर ऑफ मेन्स को 18 से बढ़ाया तो वर्क 20 डेज कम में, अ, कम समय हो सकता है। मतलब डी टू कितना है, आप 160 में से <coughs> सॉरी, आप 160 में से 20 को सब्ट्रैक्ट कर लो, मतलब वर्क आपका 140 डेज में कंप्लीट होने वाला है। So how many man will were originally there, आपको ओरिजिनल मैन कितने हैं वो निकालना है, ठीक है। आपको कंसेप्ट पता है, वर्क आपका सेम है, a certain man complete a work in 160 days, if there were 18 men more the work would be finish in 20 days less. मतलब यहाँ पे वर्क सेम है, ठीक है। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, M one D one equal to M two D two करूंगा, मेरा आंसर आ जाएगा। एम वन कितना है, X into one sixty, M two कितना है, X plus eighteen into one forty. This zero will get cancel here, ये अगर sixteen x equal to fourteen x plus eighteen into fourteen, sixteen में से फोर्टीन सब्ट्रैक्ट हो सकता है, तो सिक्सटीन में से फोर्टीन गया, बचा two x equal to eighteen into fourteen, तो x will be equal to, this is one time, this is seven time, seven eight fifty six, this will be one twenty six. मतलब आपको आपके ओरिजिनली 126 मैन होंगे जो एक काम को पूरा करने के लिए 160 डेज लगा रहे होंगे, ठीक है। कंसेप्ट बहुत सिंपल था।
Next, a certain job was assigned to a group of men to do in 20 days, but 12 men did not turn up for the job and the remaining men did the job in 32 days. The original men, original number of men in the group was. अब ये भी सेम क्वेश्चन है कि कुछ ग्रुप ऑफ मेन को मैंने एक काम दिया, वो काम को उनको 20 दिन में पूरा करना था, बट उन मेंस में से कुछ 12 लोग थे जो जॉब पे नहीं आए, तो जो बचे हुए लोग हैं उन्होंने वो काम 30 डेज में पूरा किया। तो आपको निकालना है कि ओरिजिनली नंबर ऑफ मेंस कितने थे। तो मान लो नंबर ऑफ मेंस ओरिजिनली क्या थे, एक्स थे, उनको काम पूरा करना था 20 डेज में, तो डी वन क्या था, 20 डेज। 12 मैन उसमें से नहीं आए, मतलब अभी एम टू कितना हो गया, एम टू हो गया एक्स माइनस ट्वेल्व, ठीक है। And the remaining man did the job in 32 days, इनको समय लगा 32 डेज का, ठीक है। यहाँ पे वर्क सेम ही है, जितना काम ये करने वाले थे उतना काम अभी इन लोगों ने किया। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे, M one D one equal to M two D two. चलिए आइए अप्लाई करिए। So M one D one equal to M two D two, तो एम वन कितना है आपका एक्स, डी वन कितना है आपका 20, equal to M two is x minus twelve into thirty two. तो this is twenty x equal to thirty two x minus twelve into thirty two, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं ट्वेल्व इंटू थर्टी टू, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेल्व इंटू थर्टी टू एक साइड इक्वल टू थर्टी टू में से ट्वेंटी गया, कितना बचा, ये बचा ट्वेल्व एक्स, तो twelve twelve will get cancel, x will be equal to thirty two, मतलब ओरिजिनल नंबर ऑफ मेंस कितने थे, वो थे thirty two, they were thirty two only. Alright, अब ये इसका एक लास्ट क्वेश्चन है, ये डिस्कस करते हैं इस टाइप में। क्या लिखा है, there is sufficient food for 400 men for 31 days. अब इसमें हम लोग फूड की बात कर रहे हैं कि 400 लोगों का खाना 31 डेज के लिए सफिशिएंटली अपने पास अवेलेबल है। मतलब आपको 400 लोगों को 31 डेज तक खाना खिलाना है, ये आपका एक काम है, दिस इज योर वर्क, ठीक है। आफ्टर 20 डेज 280 मेन लीव the place, मतलब 28 दिन के बाद क्या हुआ, 400 में से 280 मेन उस प्लेस को छोड़ दिए, मतलब अभी 120 लोग बचे हैं। For how many days will the rest of the food last for the rest of the men, मतलब जो बचे हुए लोग हैं उन लोग के लिए अभी कितने समय तक के वो फूड अवेलेबल है। तो इनिशियली क्या हुआ, 400 मेन का खाना 31 डेज के लिए अवेलेबल था, अवेलेबल है, है मतलब। अब उसमें से आफ्टर 28 डेज, मतलब 28 डेज लेटर, 28 दिन के बाद क्या हुआ, 280 लोगों ने वहाँ से उस प्लेस को छोड़ दिया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि 28 दिन तक के उन 400 लोगों ने खाना खाया। तो अब जो एग्जिस्टिंग बचे हुए जो 400 लोग थे, अब वो बचे हुए 3 दिन खाना खा सकते हैं। सी 31 डेज के लिए 400 लोगों के लिए खाना था, अब उन लोगों ने सफिशिएंटली 28 डेज तक खाना खा लिया। मतलब अभी जो मेरा बचा हुआ खाना है वो 3 दिन का है 400 लोग के लिए, ठीक है, इक्वल टू। अब क्या हुआ उसमें से, उसमें से 280 लोगों ने वो प्लेस को छोड़ दिया। मतलब अभी 400 में से 280 को सब्ट्रैक्ट करो, क्योंकि मेरे पास अभी खाना तो सेम ही है, बट 280 लोगों ने वो प्लेस को छोड़ दिया, तो 400 में से 280 गया। वो जो खाना है अब बचा है 120 लोगों के लिए। Then for how many days will the rest of the food be food last for the rest of the man. आपको इसका ड्यूरेशन निकालना है, डी टू निकालना है। मतलब वो जो 120 लोग हैं वो कब तक के खाना खा सकते हैं। तो 400 इंटू 3 करो, इक्वल्स टू 120 इंटू डी टू करेंगे। This is 1 time, this is 40 times, D two will be, uh, 10 days, D two will be 10 days. मतलब क्या हुआ कि अब वो जो 120 लोग बचे हैं वो 10 दिन तक वो खाना खा सकते हैं, ठीक है। कंसेप्ट बहुत सिंपल है बट थोड़ा सा ट्रिकी है। क्या था, 400 लोगों का खाना 31 दिन तक अवेलेबल था। 400 men they have to eat the food for 31 days, ये अपना काम था। अब 20 डेज पूरे हो गए, 20 डेज तक का जो भी खाना था कंज्यूम हो गया। अभी खाना बचा कितना, खाना बचा है 3 डेज का। कितने लोगों के लिए, 400 लोगों के लिए, ये काम है अपना। बट आगे क्या हुआ, इसमें से 280 लोग खाना वो उस प्लेस को छोड़ के चले गए। मतलब बचे कितने, बचे अभी 120 लोग। उनके लिए खाना कितने दिन तक बचा रहेगा, वो रहेगा D two. They will eat the food for D two days. तो D two is coming out to be 10 days, that is coming out to be 10 days. तो आप देख सकते हो किसी को खाना खिलाना, उसको भी मैंने वर्क के कंसेप्ट से जोड़ दिया, ठीक है। There was a food available for 400 men, that is related with the time and work concept. तो ये था अपना आज एक आज का टॉपिक जिसमें हम लोगों ने एम डी एच के कंसेप्ट पे बेस पे हम लोगों ने 15 क्वेश्चन सॉल्व किए। इसके आगे में मैं इसके नए टॉपिक स्टार्ट करूंगा, नया प्रैक्टिस स्टार्ट करूंगा जिसमें कुछ और अप्रोच से भी हम लोग नंबर ऑफ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।